नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
दुमका में बोले पीएम मोदी, 4 जून के बाद भ्रष्टाचारियों पर कार्रवाई और होगी तेज। झारखंड में अंतिम चरण का चुनाव 1 जून को संथाल परगना के तीनों सीटों गोड्डा, दुमका व राजमहल में होना है। इसे लेकर पक्ष और विपक्ष ने सारी ताकतें झोंक झोंक दी है। इसी सिलसिले में मंगलवार को प्रधानमंत्री दुमका एयरपोर्ट पहुंचे, जहां उन्होंने भाजपा प्रत्याशी सीता सोरेन के पक्ष में चुनावी जनसभा को संबोधित किया। पीएम मोदी ने जनसभा को संबोधित करते हुए सबसे पहले सिद्धो कान्हो, चांद भैरव जैसे वीर शहीदों को नमन किया। कहा कि संथाल की ये धरती क्रांति की धरती है, ये देश के लिए जीने मरने वालों की धरती है। इस धरती पर ये जन सैलाब इतनी बड़ी संख्या में माताएं बहनें हमें आशीर्वाद देने आई है। आपके आशीर्वाद ने ये पक्का कर दिया कि फिर से एक बार मोदी सरकार। दुमका में रैली को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि इंडी गठबंधन देश में देश विरोधी राजनीति का एक खतरनाक फॉर्मूला है। इनका ये फॉर्मूला है, घोर सांप्रदायिक राजनीति करो, घोर तुष्टिकरण की राजनीति करो, अलगाववादियों को संरक्षण दो, आतंकवादियों का बचाव करो और जो उसका विरोध करे उस पर हिंदू मुसलमान करने का आरोप लगा दो। इसके आगे उन्होंने कहा कि इंडी में जमात धर्म के आधार पर मुसलमानों को आरक्षण देते हैं। पीएम मोदी ने आगे कहा कि मैं एसटी, एससी, ओबीसी के आरक्षण की लूट नहीं होने दूंगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कांग्रेस, आरजेडी और जेएमएम पर बड़ा हमला बोला। उन्होंने कहा कि हमें पता चला है कि झारखंड ऐसा स्टेट है जहां सबसे पहले लव जिहाद आया। प्रधानमंत्री ने कहा कि कांग्रेस पार्टी ने आदिवासी समाज की सच्चाई को सामने नहीं आने दिया। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि यहाँ घुसपैठिए आदिवासियों की ज़मीनों पर कब्जा कर रहे हैं और इन घुसपैठियों की वजह से हमारी आदिवासियों की बेटियों की सुरक्षा खतरे में पड़ गई है। पूर्व सीएम हेमंत सोरेन की जमानत याचिका पर हाई कोर्ट में हुई सुनवाई, ईडी ने जवाब दाखिल के लिए मांगा समय। रांची जमीन घोटाला मामले में पूर्व सीएम हेमंत सोरेन की जमानत याचिका पर झारखंड हाई कोर्ट में सोमवार को सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान ईडी ने कोर्ट से जवाब दाखिल करने के लिए समय मांगा है। अब मामले की अगली सुनवाई 10 जून को होगी। हेमंत सोरेन की ओर से कोर्ट में दाखिल जमानत याचिका पर जल्दी सुनवाई करने का आग्रह किया गया। बता दें कि 8.86 एकड़ जमीन घोटाला मामले में खुद को निर्दोष बताकर पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने झारखंड हाईकोर्ट से जमानत की गुहार लगाई है। याचिका में हेमंत ने खुद पर लगे आरोप को बेबुनियाद बताया है। छत्तीसगढ़ के सीएम 29 मई को आएंगे झारखंड, राजमहल और दुमका क्षेत्र में तीन चुनावी सभा को करेंगे संबोधित। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय 29 मई को झारखंड आ रहे हैं। वे राजमहल लोकसभा क्षेत्र के साहिबगंज जिले के बरहेट में स्थित गोपलाडीह फुटबॉल मैदान में 11 बजे से आयोजित जनसभा को संबोधित करेंगे। छत्तीसगढ़ के सीएम प्रत्याशी ताला मरांडी के पक्ष में लोगों से वोट देने की अपील करेंगे। इस अवसर पर भाजपा प्रत्याशी ताला मरांडी भी मौजूद रहेंगे। बता दें कि छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय पाकुड़ जिला के अमरापड़ा स्थित पाडर कला चुड़ुक पुल फुटबॉल मैदान में भी एक बजे से आयोजित चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे।
अमरापाड़ा में चुनावी सभा के बाद वे दुमका लोकसभा क्षेत्र के शिकारीपाड़ा स्थित सरस डगाल में तीन बजे से आयोजित जनसभा को संबोधित करेंगे। इस अवसर पर पार्टी प्रत्याशी सीता सोरेन समेत कई नेता और कार्यकर्ता भी मौजूद रहेंगे। कल्पना सोरेन ने साहेबगंज में की चुनावी सभा। झामुमो प्रत्याशी विजय हांसदा के पक्ष में लोगों से की वोट देने की अपील। पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन ने सोमवार को राजमहल लोकसभा क्षेत्र के उधवा प्रखंड के इंग्लिश क्रिकेट टूर्नामेंट मैदान में जेएमएम प्रत्याशी विजय हांसदा के पक्ष में चुनावी सभा किया। कल्पना सोरेन की चुनावी सभा में हजारों की संख्या में ग्रामीण और जेएमएम कार्यकर्ता उनके भाषण सुनने पहुंचे थे। कल्पना सोरेन ने जनसभा में लोगों को पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के चार साल के कार्यकाल में हुई उपलब्धि के बारे में विस्तार से बताए। उन्होंने कार्यकर्ताओं और ग्रामीणों को एक जून को होने वाले मतदान में ज़्यादा से ज़्यादा वोट करने को कहा एवं पोलिंग एजेंट को दिशा निर्देश दिया। Cm champai Soren से सरयू राय की मांग, Jharkhand आरोग्य सोसाइटी और निरूज के बीच हुआ एमओयू हो रद्द। राज्य के निर्दलीय विधायक सरयू राय ने Jharkhand में आयुष्मान भारत मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना के क्रियान्वयन में हो रही भारी अनियमितताओं को लेकर स्वास्थ्य मंत्री की भूमिका की जांच कराने की मांग मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने की है। उन्होंने कहा कि इसकी वजह से राज्य के मरीजों को तो परेशानी हो ही रही है, सरकारी खजाने पर भी भारी चपत लग रही है। उन्होंने Jharkhand आरोग्य सोसाइटी और निजी कंपनी निरूज के बीच किया गया एमओयू को रद्द करने की मांग की है। Jharkhand में सूरज के तेवर गर्म, सत्रह जिलों का तापमान 40 के पार, येलो अलर्ट भी जारी। राजधानी रांची समेत पूरे राज्य की धरती तप रही है। आलम यह है कि सत्रह जिलों में एक बार फिर तापमान 40 के पार पहुंच पहुंच चुका है। मई माह में यह दूसरा मौका है कि राजधानी का तापमान 40 के पार पहुंचा है। राज्य में सर्वाधिक सैंतालीस पॉइंट पाँच डिग्री सेल्सियस Jharkhand का तापमान रिकॉर्ड किया गया है, जो कि 6 मई 1978 के सैंतालीस पॉइंट आठ डिग्री सेल्सियस से मात्र पॉइंट तीन डिग्री ही कम है। हालांकि मंगलवार को डाल्टनगंज का रिकॉर्ड किया गया तापमान अब तक का दूसरा सबसे गर्म रहा। तपती गर्मी को लेकर मौसम विज्ञान केंद्र रांची ने येलो अलर्ट भी जारी किया है। बता दें कि बंगाल की खाड़ी में उठे चक्रवातीय तूफान का असर बंगाल के साथ साथ Jharkhand में भी पड़ने की संभावना थी, लेकिन तूफान का रूट बदलकर असम की ओर हो गया है। Jharkhand बोर्ड आठवीं का रिजल्ट हुआ जारी, चौरानवे परसेंट छात्र हुए पास। जैक बोर्ड आठवीं का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल आठवीं बोर्ड परीक्षा का result official website jac result dot com या jac dot jharkhand dot G O V dot in पर जाकर चेक किया जा सकता है। इस वर्ष जैक Jharkhand बोर्ड आठवीं की परीक्षा पाँच लाख इकसठ हज़ार सात सौ चौहत्तर विद्यार्थियों ने दी थी। इसमें से पाँच लाख अट्ठाईस हज़ार नौ सौ बासठ विद्यार्थी यानी चौरानवे फीसदी पास घोषित किए गए हैं।